हेलो स्टुडेंट्स सशिकाल मैं रकेश कमार इंस्ट्रेक्टर गॉर्मेंट आई टिय महाली आज जैसी टॉपिक डिस्क्रस करना प्रोडेक्टिविटी एंड गीडिपी ट्वडे इंप्लॉइबिल्टी स्केल्स दे सब्जेक्ट दे विच चैप्टर हैगा है मेंटेनिंग एफिशेंसी एंड वर्क प्लेस उसदा टॉपिक है है सब तो पहला आसी देख देया है प्रोडेक्टिविटी है की चीज है जदो बेटा तुसी किसे इंडस्टी नू जाके जॉइन करना है ते उत्थे तुसी ए टर्म प्रोडेक्टिविटी काफी बार सुनूँगे पहल पी इस इकल टु आउट्पॉट ऊवर इंपुट। पी मिंस प्रोडेक्टिविटी आउट्पॉटमेंस धी अमाउंट पर डूज्ट किन्ना असी कोई कंपोनेंट त्यार किता इन्पुट। रिसओर्स इस यूज़्ड रिसोर्सी यूज़्ड रिसोर्स ही यूज़्ड लेंड आ गया है, मटेरियल आ गया, प्लांट, मैशिनरी, टूल्स, सर्फसिस, होंजे आसी एक एग्जेंपल लिए से किसी इंडस्ट्री दे विच कोई प्रोडेक्शन हो रही है, उत्थे आसी कोई कंपोनेंट त्यार कर रहे हैं, दिन दे विच से आसी 1000 कंपोनेंट्स त्य किते हैं, 1000 कंपोनेंट्स जड़े तियार किते हैं, इत इस नोओन अज आमांउंट प्रोडूसल कंपोनेंट्स तियार करन दे लिए, असी के-की यूज़ किता, एक ता राव माटीरियल यूज़ किता, लैंड मीन वो इंडस्टी दी जड़ी जगा है गया, ओदा जो जाओ दियां इन्पूट हो गियां होन मैं गल किती सी भी अपां ओ देते 1000 कंपोनेंट दिन दे विच्छ अपां तियार किता से 1000 दे विच्छों 85 जड़ा से गा सड़ा ज़िए आपां चेक गिता ओ पास हो गया मीन्स ओ ओकेपीसिज होगे और दोसोफीस जड़े सी ओ रिजयक्ट होगे ओ ठीक नहीं है जड़े पीस ओके आ ओनानू ता एक साइड़ते राखते ता जड़े रिजयक्ट होगे दोसोफीसिज ओना दे उत्ते सानु रीवर्क करना पएगा और ना नू ठीक करना पएगा से जड़े 200 PC सी ओना विच्चों प्यापीस तांसी ठीक करले, क्रेक्ट करले, रेक्टिफाइड करले बट जड़े 150 PC होर बाच गे सा डेकोल ओ रिपेरेबल ही नहीं है रिपेरेबल नहीं है ते ओबिएस सानु सक्रैप ही करने पैण गेओ ओन जड़े ता PC सी पजा रिपेर किते सी ओना दे उत्ते रिपेर दी कॉस्ट आगी ओधे द्वारा साड़ी लेबर कॉस्ट आगी हो देते मेशिनरी कॉस्ट आगी हो देते साड़ी लेक्टिसिटी चार्जीज आगे होर कई तरह दे चार्जीज जड़े आ ओ इंकलूड हो गे ओज़े 150 जड़े PC से अपा बनाया सी हो देते अल्रेड़ी असी यह सारी इंपॉट से यूज कर चुके सगे ओसानों उल्टा स्क्रैप करने पर गए होन जदों असी कदों जदों भी किसे भी कंपोनेंट दी कॉस्ट कड़नी हां ते किवें कड़नांगे जिनना हो देते खर्चा आ और 1000 पीसीज जड़े से गे ओदे विच्चों 800 पीस ओके होया 200 पीसीज रिजेक्ट से गे इस करके ओना दी जड़े 200 पीस दे उत्ते रीवर्क साथ आया जहां साथ उसक्रैप करना पाएगा ओ विच इंक्लूड हो गया ओ खर्चा जदा उनक्लूड होया कि होया पर कंपोन मैक्सिमम मा आवे इंपुट कट तो कट आवे दो तरीक्या नाढ अपा प्रोडेक्टिविटी नो इंक्रीज कर सक देया वन इस जाता असी आउटपुट उन्नी रहें दिये और इंपुट नो कटा दिये तामी साथी प्रोडेक्टिविटी वाद जाएगी जाँ फिर कर देयां ते यह सिरफ इंडस्टी दे उत्ते अप्लाई नहीं हुंदी सारी नेशन दे उत्ते सारी एंटरप्राइज दे उतपर एजड़ी डेफिनेशन है गी या प्रोडेक्टिविटी दी ओ अप्लाई होएगी सो इत्थे तक प्रोडेक्टिविटी एंपा रुपता लग गया होण अपा थोडियां ये एग्सेम्ब्ल दे नाल कलियर कर देया कि प्रोडेक्टिविटी की चीज7 है कि है सब तो पहेला आंता प्रोडेक्टिविटी ओफ लैंडड शेम्पल्स घायाँ धी दिया दिन एक सीजन दे विच ओधे तों से ओधो टान ही फसल कड लेंदा हारवरी ओधो फसल लगानदा और दो टान विचेव प्रडॉक्शन लएलनदा होड़ा होडं ने एक सीजन दे विच ओधे ते बैटर सीड़्स यूज कर ले और कल्टी विचन दे थोड़े जे मेथड़ फसल कडली दो टन दी बजाए यह ता मतलू productivity increase होगी that is known as productivity of land क्योंकि land दा पीस हो नहीं सेगा असी हो देते फसल दी production बदा देती है next is productivity of materials productivity of materials तो की मतलबा से कोई tailor हैगा हासी उन्हानू 10 मीटर कपड़ा देता ओनने कुर्टा प्यामा बणानासी उन्हें बड़े अरामनाल विच्छों दो कुर्टे प्यामे धी कटिंग करके दो कुर्टे प्यामे जड़े साडली त्यार कर देते एक उंस्केलड मास्टर से गा उन्नों भी मैं 10 मीटर कपड़ा दे रहता है उन्ने की किता 10 मीटर कपड़े दे विच्छो ओधे को लोग दो कुर्टा प्यामें नि बढ़े एक पूरा कुर्टा प्यामा बढ़ गया ओधे क्वाशा प्याम मादे को अगला बढ़े या निया कवह बत्लब सट उने तयार कर देता तो स्किलफूलनेस भी सिकेज़ा इंयूज थे सब्सक्किल्पूल्यस पूरी सी कर दे पहें और हमेशा 500 पीस ही त्यार हुंदे से गें वन असी की किता ओसे मशीन दे उत्ते कटिंग टूल्स थोड़े जे इंप्रूब कर देНе कटिंग तूल्स इंप्रूब करने नाल की वए तेड़ी सद्धी प्रोडेक्शन सी एक केंटे देची वेच्च वो नौ प्रिडिक्तिविटी ओफ मेंधिगल कर देया. कोई वर्कर काम कर दापे आया, ओ कॉई कंपोनेंट त्यार कर दापे आ, हाथ दे नाल त्यार कर दापे or ओ दोसो पीस एक केंट दे विच त्यार कर दापे आशेगा और ओही मेथड हमेशा यूज़ करदा किसे ट्रेंड जा स्किल्फुल जड़ा वर्कर सी उन्हें उन्हें वर्किंग मेथड को ही नमेश खाते जेना दे नाल ओधी जड़ी कामकरन दी एफिशेंसी इनक्रीज होगी उन्हें एक केंटे दे वेच चार सो पीस बढाने चुरू करते हैं ओधी एफिशेंसी जड़ी सी ओव हंडर परसेंट वद गी सो ऐस तरीके दे नाल आसी सारीयां डिसकस किते हैं कि है कि productivity of land की है कि productivity of materials की है कि productivity of machines की है थे productivity of men की है हुण higher productivity था की मतलब आ higher productivity means more is produced by same expenditure of resources Higher productivity means resources अपन होई यूज किते पर ओ दे ते आसी output जादा कर देती जिनने भी resources तो डेको सेगे होन असी देखना productivity दी जुरूरत क्यों पयागी जदो तुसी बेटा industry जाके जुआइन कराऊंगे यो थे सारे जाने productivity दी कल करणगे सानु जुरूरत क्यों पहला सब तो असी देखिए किसे भी industry दा सब तो वड़ा मोटिवे हुन दा कि जड़ी ओधी नेशन है गिया self-sporting होनी चाहिए दिया self-sporting दा की मतलब हैगा self-reliance होनी चाहिए दिया self-reliance दा की मतलब हा कि ओना देविच इनीक capacity होनी चाहिए दिया कि ओ इनना का आर्न कर सकन जिनने भी goods and services कोई government प्रवाइड कर दी पहिए और नणों अपने बाल भूते दोते खरीद सकना government दी ये responsibility हम दिया कि बाद तो बाद goods and services जड़ी आ अपनी population नूँ प्रवाइड करना जे ओ goods and services खरीदन दी capacity लोग रख दे पहिए एदा मतलोब ओ नेशन जड़ी है और सेल्प स्पोर्टिंग होगी नेक्स्ट इस क्यों जूरू दो पाई greater the amount of goods and services प्रड़्यूस दी higher is the average living standard उनने एक ही कह रहे है जे डिवी country दे विच जिन्या जादा goods and services लोग का नूँ दित्यां जान गिया उनने ओस country दे living standard हाई हो जानके होड किस तरीके नालपा productivity नूँ वड़ी जानके